हेलो फ्रेंड्स आयम इन्होंड फ्रेंड्स इस मिलीकिने जश्ईन के कॉर्श्ट फ्रेंड्स यह कॉश्चन सभी कॉर्स के लिए उसफुल है क्योंकि फ्रेंड्स दो से चार किको सबस्वी क scholarships में General Science के पूरहए चाते है करिंदे अप science student नहीं है और आप B.A, B.L.L.P, B.B.A, B.F.A, B.A.B.Ed इन सभी कोट्स की भी इंटरेंस एक्जाम की प्रपेशन कर रहे हैं तो ये कॉश्चन आपके लिए काफी हेलफुल है ये क्योंकि फ्रेंट्स आपने अभी तक कॉश्चन प्रिभी शेर कॉश्चन पिपर देख ली होंगे और मैं पूछे जाते हैं जर्नल साइंस से 5 से 6 कॉश्चन प्रिभी शेर के स्वारी जर्नल साइंस के पूछे जाते हैं तो फ्रेंट्स हम कोश्चन स्टार्ट करते हैं, फ्रॉस्ट कोश्चन है, निम्लिखित मैंसे कौन सी विद्धु चुम्बी की तरंगों का तरंग धहर सबसे अधिक है, ओप्शन है, A. परावेगनी करने, B. शूरे की रोश्णी, C. गामा करने, D. अवरक्त करने, तो फ्रें धातु का गलनांक सबसे अधिक है, ओप्शन है, ओप्शन है, ओशियम, B. टंगस्टन, C. मॉलिविणनम, D. अलुमीनियम, तो फ्रेंट्स इसका राइट आंसर देखे, B. टंगस्टन, टंगस्टन इसका राइट आंसर है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबसे हलकी धातु B. इरिडियम, C. अलुमीनियम, D. ओशियम, तो फ्रेंट्स इसका राइट आंसर देखे, A. लीथियम, लीथियम इसका राइट आंसर है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, धौनी की कती सारवदिक होती है, ओप्शन है, बायू में, B. जल में, C. निर्वात में, D. स्टील में, तो फ्रेंट्स इसका राइट आंसर देखे, B. जल में, जल में, धौनी की जो गती है, मुष्चारवदिक होती है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब किसी धातु को गर्म किया जाता है, तो इसका घनत्व, ओप्शन A. बढ़ता है, B. कोई अंतर नहीं होता, C C. कम हो जाता है, D. उप्रियोक्तिस मैंसे कोई नहीं, तो फ्रेंट्स इसका राइट आंसर देखे, C. इसका राइट आंसर है, कम हो जाता है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, लाले रंग का गुलाब हरी रोश्णी में कैसा दिखाई देता है, ओप्शन A. पीला, B. गुलाफी C. काला, D. लाद, तो फ्रेंट्स इसका राइट आंसर देखे, C. काला, काला इसका राइट आंसर है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, दूद की सुधता किस यंत्र दुआरा ना पी जाती है, ओप्शन A. मैनोमीटर, B. हाइड्रोमीटर, C. लेक्टोमीटर, D. फैदोमीटर, फ्रेंट्स इसका राइट आंसर देखे, लेक्टोमीटर, लेक्टोमीटर इसका राइट आंसर है, क्योंकि दूदी की सुधता लेक्टोमीटर यंतर से मापे जाती है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, डाइनमो का कारह आप्शन है, ए बिद्दुत उर्जा, यांतरिक उर्जा में परिवर्दित करना, A. यांतरिक उर्जा को बिद्द उर्जा में परिवर्दित करना, C. बिद्द उर्जा को उश्वा में परिवर्दित करना, D. इनमें से कोई नहीं, तो फ्रेंट्स इसका राइट आंसर देखे, बी इसका राइट आंसर है यांत्र कूर्जा को विद्ध तूर्जा में परिवर्दित करना नेक्स्ट कोश्चन है टैली वीजिन का विश्कार किस ने किया ओप्शन है ए जे एल वियर्ड बी मैक मिलन सी जैम्स वाट दी इन में से कोई नहीं तो फ्रेंट इसका राइट आंसर देखें ए ए इसका राइट आंसर है जे एल बीयर्ड नेक्स्ट कोश्चन है हड़्ड़ों और दातों में जो राश्चानिक पदार्थ बिद्देमान रहता है उसे क्या कहते हैं ओप्शन एक कैलसियम कैलोराइट भी कैलसियम बुरेट सी कैलसियम फासफेट दी कैलसियम सलफेट फ्रेंट इसका राइट आंसर देखें सी कैलसियम फासफेट इसका राइट आंसर है नेक्स्ट कोश्चन है लोहे के पाइप जिसमें पार्मी की सप्लाई की जाती है पर जिस्ते की परत इसलिए लगाई जाती है कि जंग ना लगे इस परत चड़ाने की प्रकरिया को कहते हैं अप्शने अनेली करण बी वलकिनी करण सी यशद पुलेपन डी इन मेंसे कोई नहीं तो फ्रेंट इसका राइट आंसर देखें सी यशद लेपन किस अमल का अप्योग निर्जली करक कारक की रूप में किया जाता है अप्शने अप्शने अ निस्पातन दौरा बी बाष्ट इसका राइट आंसर है नेक्स्ट कोशने बिले को बिलियन से प्रतिक किया जाता है अप्शने अ निस्पातन दौरा बी बाष्पी करण दौरा सी निस्तारन दौरा बी अफशादन दौरा तो फ्रेंट इसका राइट आंसर देखें बी बाष्पी करण दौरा नेक्स्ट कोशिन है निमलिकित मैंसे कौन सी गयस बायू मंडल में नहीं होती है ओप्शन ए नाइट्रोजन बी हीलियम सी क्लोरीन डी क्रिप्टन फ्रेंट इसका राइट अंसर देखें सी क्लोरीन, क्लोरीन इसका राइट अंसर है नेक्स्ट क्लोरेट को गर्म करने पर ओप्शन ए नाइट्रोजन गैस निकलती है बी ओक्सिजन गैस निकलती है सी नाइट्रोजन गैस निकलती है स्वरी हाइट्रोजन गैस निकलती है डी इन मेंसे कोई नहीं तो फ्रेंट इसका राइट अंसर देखें बी ऑक्सिजन गैस निकलती है इसका राइट अंसर है फ्रेंट इस वीडियो में बस इतनी कोश्वन आगे कोश्वन हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे फ्रेंट आयो आपको किसी भी कोश्वन कोई प्रॉप्लम नहीं होगी तो आप हमें कमेंट करें हम आपको उसका स्वलिशन देंगे उससे वीडियो की तुरू आपको एक्स्प्लेंड करेंगे टॉपिक तो आपको समझ आशाएगा अप्रेंट आप चैनल को सब्सक्राइब करेंगे झाल